हाई फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू अनधर क्विक टुटोरियल दोस्तों आज के इस वीडियो में एक गूगल क्रोम का प्रॉब्लम का सॉलुचन लिकाया हूं जिसमें आप देख सकते हैं अगर आप गूगल क्रोम खोलेंगे तो कहीं भी अगर आप क्लिक करते हैं तो देख स प्रॉब्लम आती है लोगों को यह गूगल क्रोम में प्रॉब्लम है तो अगर मैं यहां पर कुछ लिखना चाहूंगा तो लिख नहीं पाऊंगा लेकिन यहां पर करसर ब्लिंक हो रहा है ब्लिंक होता है तो सभी को लगता है कि यहां पर हम कुछ लिख सकते हैं लेकिन यह तो देख सकते हैं यहां पर अगर मैं कुछ भी सर्च करूं सपोज मैं अपना साइट ही सर्च करता हूं Multi-Care Technical तो देख सकते हैं यहां पर आ रहा है सब चीज अगर आपको कुछ सीखना हो WhatsApp Tips के बारे में तो यहां पर क्लिक करके सीख सकते हैं Excel के बारे में यहां से आप हमसे कुछ बात कर सकते हैं यहां पर जैसे Contact Us पर कोई Topic बगएर अगर आपको हमें Send करना है कि इसके बारे में वीडियो बनाए तो यहां से आप Direct क्लिक करके हमें बता सकते हैं Excel Tips लेना हो या जो भी है यहां पर आप जाके चेक कर सकते हैं तो देख सकते हैं बढ़ा करसर आपक बिंक हो रहा है। फिर सकते हैं इतना वड़ा बन गया और यहां पर बिंक होने लगा तो यह बहुत ही क्यूशन अब या प्रेस करने एंब से प्रसे करें प्रस एफ 7 मैं प्रस किया और यह हमारा preciso records यह नहीं तो है उप्र होगो सिव और हो हैक यहां पर क्लिक करने हो लगेगा अब फिर से ए साथ सिर में हुने नहीं करने लगा लाग में हमारा फिर यहां पर वियह सिर्द करने हैं आपका काम नहीं कर रहा तो यहां पर option में आना है आपको और settings में जाना है settings में जाने के बाद यहां पर accessibility है accessibility पर क्लिक करना है यहां पर देख सकते हैं यह है एक आपके पास navigate pages with text cursor ठीक है इसे आप on करेंगे तो यह फिर से blink होने लगेगा जहां तहां और इसे बंद कर देंगे तो यह blink होना बंद हो जागा आप देख सकते हैं यहां पर shortcut key भी दिखा रखा है F7 तो आप shortcut से भी कर सकते हैं या फिर यहां पर आके manually भी on off कर सकते हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है चोटा सा information गूगल क्रोम में जो प्रॉब्लम आ रही थी उसके बारे में आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो इसे लाइक करें शेयर करें मिलते हैं अगले वीडियो में गुट बैक